सिर्फ दो तेज पत्ते को अपने मुट्ठी में रख करके आप इस मंत्र को बोल दीजिए, सामने वाली स्त्री तुरंत आपके वश में हो जाएगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और आपको पाने के लिए तड़पेगी और हमेशा आपके पीछे पीछे घूमेगी। मेरे प्यार भक्तों, यदि आप चाहते हैं कि कोई भी स्त्री हो आपके प्यार में दीवानी हो जाए, आपके प्यार में 24 घंटे डूबी हुई रहे, आपको याद करे और आपको पाने के लिए सबको छोड़कर आपके पास आ जाए, तो सिर्फ एक बार आप दो तेजपत्ते को लेकर के अपने मुट्ठी में रख लीजिएगा। इस प्रकार से मुट्ठी में रखने के बाद में हम जो मंत्र बता रहे हैं, इस मंत्र को बोल दीजिएगा, सामने वाली स्त्री तुरंत आपके वश में हो जाएगी। जरा सा भी देर नहीं लगेगा और वह स्त्री आपके प्यार में इस कदर से दीवानी हो जाएगी कि आपसे मिलने के लिए, बात करने के लिए तड़पने लगेगी। ये सालों पुरानों से इस वशीकरण टोटका का प्रयोग होता आ रहा है। मैं बता दूं मेरे प्यार पर भक्तों, ये एक ऐसा खतरनाक शक्तिशाली वशीकरण टोटका है कि वर्षों से आम जनता से इसका राज छुपाया गया था और आज मैं आप सभी को बता रहा हूं ताकि आप सभी का प्यार आपको मिल जाए। यदि आप वशीकरण करके थक चुके हैं, प्यार बात नहीं करता है, प्यार के दिल में अपने लिए मोहब्बत भरना चाहते हैं, चाहते हैं कि वह स्त्री वह पुरुष आपके वश में हो जाए, तो आप सिर्फ एक बार तेजपत्ते से आप इस वशीकरण टोटका को जरूर कीजिएगा। कैसे करना है, कब करना है, कौन सा विधि अपनाना है, चलिए बताते हैं। उसके पहले छोटा सा आपसे विनती है मेरे प्यार भक्तों, इस वशीकरण टोटका में आपको सिर्फ तेजपत्ते की ही आवश्यकता है, इसके अलावा कोई भी सामग्री नहीं लेना है और एक बार में ही आपका काम होगा। दुनिया का सबसे खतरनाक तेज वशीकरण टोटका में से ये वशीकरण टोटका माना जाता है और मैंने इस वशीकरण टोटका से काफ़ी लोगों का वशीकरण किया है और सभी का काम हो चुका है। कैसे करना है चलिए बताते हैं। उसके पहले आपसे छोटा सा विनती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने भी रहेंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। सबसे पहले दो तेज पत्ते आपको लेना है, आप सभी के घर में उपलब्ध होगा, हर किसी के घर में होता है। जैसे ही दो तेज पत्ते आप लीजिएगा, सबसे पहले आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा मेरे प्यार पर भक्तों। आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले दो तेज पत्ते को लेकर के आप अपने सामने रख लीजिएगा इस प्रकार से, जैसे कि मैंने रखा हुआ। तेजपत्ते को अपने सामने जैसे ही रखिएगा, सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, एक लाल स्याही लीजिएगा, ठीक है ना। लाल स्याही लेने के बाद में सबसे पहले इसके बीच में आपको उस स्त्री का, उस लड़की का नाम लिखना है जिस लड़की को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, या उस पुरुष का नाम लिखना है जिसको आप अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं। क्या करना है, यहाँ पे आपको नाम लिखना है, ठीक है ना, नाम लिखना है।
मेरे प्यार भक्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो वशीकरण टोटका है चमत्कारी है, प्रचंड है। इस वशीकरण टोटका से काफ़ी लोगों का मैंने वशीकरण किया हुआ है, ये आजमाया गया है, सिद्ध किया गया है, ठीक है ना। नाम लिखना है एक तेज पत्ते के ऊपर में आपको क्या करना है, नाम लिखना है उस स्त्री का नाम जिसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। दूसरे तेज पत्ते के ऊपर में सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, इस प्रकार से बनाइएगा, ध्यान से देखिएगा मेरे प्यार भक्तों। ये जो वशीकरण टोटका है बहुत ही फास्ट काम करने वाला है, ध्यान से देखिएगा। आपको इस प्रकार से त्रिभुज के जैसे बनाना है। बनाने के बाद में सबसे पहले यहाँ पे त्रिशूल का चिन्ह बनाना है, त्रिशूल का चिन्ह बना दीजिएगा। यहाँ भी आपको एक त्रिशूल का चिन्ह बनाना है, यहाँ भी आपको एक त्रिशूल का चिन्ह बनाना है और बीच में आपको सात लिख देना है, ठीक है ना, सात। जैसे ही आप इतना कर दीजिएगा, आप क्या कीजिएगा, आप इस पत्ते के ऊपर में यहाँ पे तो उस स्त्री का प्यार का नाम लिखना है, इस पत्ते पे आपको त्रिभुज के बगल में यहाँ पे जो आपने त्रिशूल बनाया है इसके बगल में आप अपना नाम लिखिएगा। क्या कीजिएगा, आप अपना नाम लिखिएगा। जैसे ही आप अपना नाम लिख लीजिएगा, अब आपका काम शुरू हो गया। पल भर में देखिएगा वो स्त्री, वो प्यार आपके लिए बेचैन होकर आपसे मिलने के लिए खुद ब खुद आपके पास आएगा। रात दिन आपके प्यार में डूबा हुआ रहेगा और आपके पास फ़ोन करेगा। सबसे पहले इसको अपने मुट्ठी में इस प्रकार से बंद करना है। उसके बाद में अपने सामने में दो चार अगरबत्ती जला लेना है और पूर्व दिशा की ओर आपको घूम जाना है। वशीकरण करने से पहले आपको स्नान करना है। कोई ज़रूरी नहीं है कि तुरंत उसी समय स्नान करना है। सुबह में आप कभी भी स्नान कर लीजिएगा और दिन या रात कभी भी आप ये वशीकरण टोटका कर दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। जैसे ही आप पूर्व दिशा की ओर घूम जाइएगा, इस मुट्ठी को कस के बंद कर लीजिएगा। तो इस पत्ते को अपने मुट्ठी में रख करके कस के बंद कर लीजिएगा। बंद करने के बाद में आप क्या कीजिएगा, अपने मन में इस मंत्र को बोलिएगा जो मंत्र में मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ। ये बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण मंत्र है। इस मंत्र से आप किसी भी स्त्री और पुरुष के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं, रूठे हुए प्यार को मना सकते हैं, बिछड़े हुए प्यार को वापस पा सकते हैं, पति पत्नी के बीच में प्यार भर सकते हैं। कौन सा मंत्र है, मंत्र को सुन लीजिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय त्रिलोचनाय त्रिभुवनाय वशीकरण में वस्मनाय फट स्वाहा। इस मंत्र को आपको बोलना है। मंत्र में उस लड़की का, उस स्त्री का नाम बोलना है, उस प्यार का नाम बोलना है जिसको आप उसमें करना चाहते हैं, अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं, उसका नाम बोलना है। जैसे ही मंत्र बोलिएगा आप फूंक लगा दीजिएगा इस मुट्ठी के ऊपर में, ठीक है ना, इस प्रकार से। फूंक लगाने के बाद में तुरंत आपको क्या करना है, दोबारा इस मंत्र को बोलना है। दोबारा मंत्र बोलने के बाद में फिर से उस प्यार का नाम बोलेंगे और फूंक लगा देंगे। इस मंत्र को सिर्फ 101 बार बोलना है। मंत्र बोलते समय ध्यान देना है, कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं, उस समय किसी से बात नहीं करना है, ध्यान भटकाना नहीं है, आपका काम पूरा हो जाएगा। उसके बाद में आपको करना क्या है, इस तेजपत्ते को लेकर के किसी भी जो कुआं होता है, कुएं के किनारे चले जाइएगा, तालाब के किनारे चले जाइएगा, ठीक है ना। जल वाले स्थान पर आपको जाना है, कुएं या तालाब के किनारे किनारे जाना है, लेकिन ध्यान देना है कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। वहाँ पे जा कर के सबसे पहले आपको अपने मन में इस मंत्र को सात बार बोल करके उस स्त्री का नाम लेकर के इसको पानी में फेंक देना है। कुएं के पास है तो कुएं के अंदर फेंके, तालाब के किनारे है तो तालाब के किनारे जो तालाब में फेंक दे। फिर चमत्कार देखिएगा कि उसी दिन से उस स्त्री के दिल में आपके लिए इतना मोहब्बत पैदा होगा, इतना मोहब्बत पैदा होगा कि वही स्त्री आपके बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाएगी। हर पल आपके प्यार में तड़पेगी, आपसे मिलना चाहेगी, आपको पाने के लिए बेचैन होकर आपके पीछे भागेगी और हमेशा आपसे बात करना चाहेगी। ये बहुत ही प्रचंड पावरफुल वशीकरण टोटका है जो कि एक बार में ही काम करना शुरू कर देता है। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।